Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है आशीष जोशी। आज हम बात करेंगे licensing authority के बारे में। ठीक है, licensing authority क्या होती है, ठीक है, उसके बाद हम पढ़ेंगे drug inspector क्या होता है। ठीक है, तो आज हम जो है अथॉरिटी लेवल के ऊपर बात करने वाले हैं कि भाई अथॉरिटी लेवल क्या होता है। मतलब जितने भी आपने मैन्युफैक्चरिंग कर दी, ड्रग बना दी, सब कुछ कर दिया, लेकिन वो किसी को, कोई तो उसे कंट्रोल करेगा ना, वरना तो ऐसे तो फिर कुछ भी कर लेंगे लोग, है ना। इसीलिए उनको जो है कंट्रोल करने के लिए जो है अलग-अलग अथॉरिटी होती है। जैसे अभी हम बात कर रहे हैं लाइसेंसिंग, licensing authority की, ठीक है, licensing authority क्या होती है। Licensing authority ध्यान से समझिएगा, ठीक है। Licensing authority जो है आपको सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट की जाती है। किसके द्वारा? सेंट्रल और स्टेट। अब देखिए स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा जो है ये क्या किया जाता है, अपॉइंट किया जाता है, ये अथॉरिटी पूरी, ठीक है। अब इसका मेन काम क्या होता है, जैसा कि आपको नाम से पता लग रहा है, licensing authority ये लाइसेंस देने का काम करती है। किसको लाइसेंस देना है, किसको नहीं देना है, सब कुछ छानबीन करना, देख परखना, सब ये काम रहता है आपका licensing authority का, ठीक है। लाइसेंस किसके लिए? For import, manufacturing, sale, distribution, सबके लिए। भले ही वो जो है इंपोर्ट करना है, इंपोर्ट करना है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग करनी है और सेल करना है, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन करना है, ये सब के लिए जो है आपका जो लाइसेंस है वो कौन देता है, आपका licensing authority देती है, ठीक है, एज सिंपल एज that. उसके बाद नेक्स्ट हम पढ़ेंगे कि क्वालिफिकेशन क्या होती है licensing authority वाले की, जिसको licensing authority का बनाया जाता है, जो licensing authority के अंदर जो बंदे होते हैं उनकी क्वालिफिकेशन क्या होती है, ठीक है। सबसे पहली क्वालिफिकेशन तो भाई साहब उनकी होती है कि ग्रेजुएशन इन Pharmacy या फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से जो है उनका ग्रेजुएशन होना चाहिए। ग्रेजुएशन या तो किस में होना चाहिए, Pharmacy में या फिर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, ठीक है, इन दोनों में, ठीक है, उसका ग्रेजुएशन होना चाहिए। और उसको जो है एक्सपीरियंस होना चाहिए कम से कम पाँच साल का, minimum five year of experience ठीक है, फाइव इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस किसमें होना चाहिए आपका, for of testing of drug, ठीक है, ड्रग की टेस्टिंग के लिए जो है उसको पाँच साल का कम से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए अगर आपको Licensing Authority में जाना है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे Controlling Authority. अब देखिए अभी हमने पढ़ा Licensing Authority, अब हम बात करेंगे Controlling Authority. ये भी जो है आपका सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा ही बनाया जाता है, ठीक है। कंट्रोलिंग, अब जैसे कि आपको नाम से ही पता लग रहा है, आधी चीजें तो देखो नाम से पता लग जाती है। इसका नाम क्या है, कंट्रोलिंग। ये क्या करता है, कंट्रोल करने के काम आता है। Controlling Authority जो सबको कंट्रोल करता है, ठीक है। देखो अब इसको याद रखना, जो कर्मचारी है, एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय जो है उसको कौन कंट्रोल करता है, उसका मैनेजर, ठीक है। मैनेजर को उसका असिस्टेंट मैनेजर या जो नहीं, असिस्टेंट मैनेजर तो वो हुआ ना, जो मेन जो है हेड, हेड को फिर बात करता है उसका बड़ा हेड, और ये टोटल सबके पास जाता है सीईओ या चांसलर, ठीक है, मतलब जो कंपनी का हेड है, या कंपनी हेड लिख देता हूँ, कंपनी हेड। अब ये कंपनी हेड को, कंपनी हेड के ऊपर कौन बैठा रहता है जो इनको चेक करता है, डीआई, drug inspector. और इस drug inspector के ऊपर बैठा रहता है आपका Controlling Authority. किस इंस्पेक्टर को कहाँ भेजना है, क्या चेक करना है, सब कुछ जो है ये आपका Controlling Authority के पास रहता है, ठीक है। All inspectors are central and state level are under their control, ठीक है। इतना सा काम रहता है आपका। उसके बाद हमने बात करी डीआई की, तो हम थोड़ा डीआई के बारे में भी पढ़ लेते हैं। भाई डीआई क्या होता है, drug inspector क्या होता है। जैसे कि आपको नाम से पता होगा, drug inspector तो आपने जिस समय आप फर्स्ट ईयर में आए होगे तो आपसे आपके टीचर ने जब पहली बार आप क्लास में आए होगे, ठीक है, तो आपसे आपके टीचर ने पूछा होगा कि भाई अपना इंट्रोडक्शन दो, तो उसमें आपने क्या बोला था कि मुझे drug inspector बनना है, मुझे drug inspector बनना है, ठीक है। तो भाई drug inspector होता क्या है, ठीक है, किसी ने ये नहीं बोला मुझे Controlling Authority में जाना है, ठीक है, क्यों? क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है, ठीक है। अब drug inspector सबने सुना है। Drug inspector का क्या मेन काम होता है? देखो drug inspector जो होता है वो इंस्पेक्ट करता है सब चीजों को, मतलब ड्रग और कॉस्मेटिक से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं, जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स वगैरह हैं, वो सब जो है इसके अंडर रहती है drug inspector के अंदर। इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, इसकी मेन क्राइटेरिया क्या है, इसको नॉट लेस देन 18 मंथ का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है, not Not less than 18 months of experience. कहाँ? इंडस्ट्री में, इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस, इंडस्ट्रियल। अब कहाँ कहाँ है प्लांट, पेरेंट्रल क्या है, वो अलग चीज़ें हैं सब, ठीक है। अभी हम मेन मेन मोटा मोटा देख लेते हैं, बाकी नोट्स में डिस्क्रिप्शन में नोट्स हैं। बहुत से सब्सक्राइबर्स के मुझे अभी भी मैसेज आते हैं कि सर नोट्स कहाँ मिलेंगे, नोट्स, अरे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे नोट्स भाई, ठीक है। अब मैं सबको रिप्लाई भी नहीं करता हूँ, कितने लोगों को रिप्लाई करूँ, ठीक है। <clears throat> खैर, not less than 18 month का जो है इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस चाहिए drug inspector के लिए, पहली बात। अब इसकी मेन ड्यूटीज क्या होती है, ठीक है। पहली ड्यूटी तो ये होती है कि आप कभी भी कोई भी प्लांट को इंस्पेक्ट कर सकते हो, क्योंकि नाम क्या है, इंस्पेक्टर है, तो inspect, inspect any of plant या मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, यहां पर लिख देता हूं मैन्युफैक्चरिंग प्लांट, ठीक है। मैन्युफैक्-, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है आप उसे इंस्पेक्ट कर सकते हो। और आप क्या कर सकते हो, जो है कोई भी जो है सैंपल ले सकते हो, टेक सैंपल, टेक सैंपल गए कंपनी में, हाँ भाई ये सैंपल, ये वाला सैंपल, कोई रैंडमली कोई भी सैंपल उठा लिया, उसको चेक कर दिया, अगर उसमें कोई दिक्कत निकली तो फिर जो कंपनी है उसको जो है स्पष्टीकरण देना होगा, उसका जवाबदेही देनी होगी कि भाई ये क्या है, क्लियरिफिकेशन, क्लियर, क्लियर करना पड़ेगा उसको कि भाई ये क्या है, ऐसे ये ख़राब क्यों आ रहा है आपका टेस्टिंग में, है ना। तो ये सब काम किसका रहता है, सैंपल वगैरह लेने का काम रहता है, किसका रहता है, <clears throat> drug inspector का काम रहता है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो। आज हमने जस्ट जो है थोड़ा सा पढ़ा है, अब वीडियो थोड़ा छोटी-छोटी बन रही है क्योंकि टॉपिक्स बहुत छोटे-छोटे हैं, मैं पूरा एक साथ टॉपिक नहीं डाल रहा हूँ अभी, ठीक है। I hope आपको आज का लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। आपने मुझे इतना वक्त दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.